जय हिंद। आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कुछ इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस के बारे में। आप ट्वेल्थ की परीक्षा देने वाले हैं, एक तारीख से आपका परीक्षा होने वाला है और बहुत बार ऐसा देखने को मिलता है कि आप परीक्षा देने चले जाते हैं और आपको क्वेश्चन पेपर मिलता है, आप क्वेश्चन पढ़ते हैं और आंसर लगाते चले जाते हैं, है ना, जो कि बिल्कुल सरासर गलत है, है ना। और बहुत ज़्यादा आपके पास नॉलेज भी है और बिना इंस्ट्रक्शन पढ़े आप एग्ज़ाम को देते हैं तो आपके ये फेल्योर होने का जो है ना चांस बढ़ा देता है, है ना। तो बिना इंस्ट्रक्शन दिए, हालांकि उसके लिए आपको एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है, है ना। ऐसा नहीं है कि उसकी कटौती जो है ना आपके मेन टाइम से किया जाता हो, नहीं, उसके लिए अलग से टाइम दिए जाते हैं पंद्रह मिनट का। पंद्रह मिनट का टाइम काफ़ी है इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के लिए। तो बिना इंस्ट्रक्शन पढ़े आप एग्जाम मत दीजिए। उसमें बहुत सारे रूल और रेगुलेशन लिखे होते हैं और उसी के आधार पर आपको परीक्षा देना होता है। अगर उसके बियॉन्ड आप जाइएगा, उससे अलग आप करने का प्रयास करिएगा तो फिर यहाँ दिक्कत होगा आपको, आपका मार्क्स जो है ना कम आएगा। सब कुछ जानने के बावजूद भी मार्क्स कम आएगा। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहिए, बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों पे हम लोग बात करने वाले हैं और बहुत सारा मैं आज टिप्स बताने वाला हूँ, जो टिप्स क्या करेगा आपको भरपूर मदद करेगा बेहतर नंबर को गेन करने में एग्जामिनेशन में, ठीक है ना। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा। और हमारे वीडियो पे अगर चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आपसे जुड़ना चाहता हूँ। ऐसा नहीं कि हम ये चाहते हो कि आप हमसे जुड़िए, मैं आपसे जुड़ना चाहता हूँ। और इसका एक ही तरीका है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि विद्यार्थियों को एग्जाम देने जाना है एक फरवरी से ही, समय बहुत कम है। जो कुछ मैं बता रहा हूँ इससे अगर लाभ होने वाला हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि बाकी बच्चों को भी लाभ मिल सके। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसमें क्या है इंस्ट्रक्शन। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए एक चीज़, मेरे पास क्वेश्चन पेपर जो है ना प्रीवियस ईयर का दो हज़ार इक्कीस का जो परीक्षा हुआ था, मेरे पास पेपर भी है और इसमें हम लोग देखते हैं क्या क्या इंस्ट्रक्शंस है। इस इंस्ट्रक्शंस को अगर आप आज समझ लेते हैं ना तो उस दिन आपको समझने में कोई परेशानी नहीं होगी, है ना, और आपका वक्त बचेगा भी। और बचा हुआ वक्त आप किस में लगा सकते हैं, तो आप क्वेश्चन को सॉल्व करने में लगा सकते हैं। लेकिन आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है ना, इंस्ट्रक्शन को वहाँ पर जाकर ही देख लीजिएगा, समझने में बहुत ज़्यादा आपको क्या मिलेगा, मदद मिलेगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं इस इंस्ट्रक्शन में क्या क्या दिया हुआ है। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए, <clears throat> आप यहाँ पे देखिए, दिख रहा होगा आपको, यहाँ पर दिया हुआ है विषय कोड, सब्जेक्ट कोड एक सौ पाँच है और दो सौ पाँच है, आपको दिख रहा होगा। तो देखिए ये क्या होता है, ये होता है सब्जेक्ट कोड, मतलब आप किस सब्जेक्ट से हैं, है ना, साइंस है, कॉमर्स है, आर्ट्स है, तो उसके लिए ये कोड जो है ना बनाया जाता है, है ना। तो इससे भी आपको कोई लेना देना नहीं है। दूसरा चीज़ यहाँ पे देखिए, प्रश्न पुस्तिका सेट कोड, प्रश्न पुस्तिका सेट कोड, ये जो है ना कोड जी सी जो भी है बनाया जाता है ना, ये प्रश्न पुस्तिकाएं अलग अलग बनाई जाती हैं, है ना। ऐसा तो नहीं है कि सबके लिए एक ही तरह का क्वेश्चन पेपर बना दिया जाएगा, नहीं ना जी। तो सबके लिए अलग अलग सेट बनाया जाता है, तो उस सेट के लिए जो है ना एक कोड डाल दिया जाता है ताकि उनको समझ में आए कि कौन सा पेपर है, है ना, कौन सा पेपर है, किस तरह के क्वेश्चन का क्या है, ये सेट है। तो एक ये कोड हो जाता है, है ना। उसके बाद देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, इन दोनों पर ध्यान नहीं देना है लेकिन इस पर ज़रूर ध्यान देना है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रश्न पुस्तिका क्रमांक, है ना। जो ये सेट आपको मिला है ना उसका रोल, जैसे आपका रोल नंबर होता है ना एडमिट कार्ड पे, कितना इंपॉर्टेंट होता है रोल नंबर, वैसे ही ये जो है क्रमांक है किसका, आपके इस बुक का। ये जो बुक क्वेश्चन पेपर का सेट जो आपको मिला है ना, इसका क्रमांक यही होता है और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इस चीज़ को आपको भरना होता है, जो ओ ओ एम आर सीट आपको मिलेगा ना उस पर भरना होता है, है ना। और इसके और इसको आप लोग एक काम करिएगा कि आप इसको जो है ना <clears throat> उस पर भरिएगा। और देखिए यहाँ पे हम लोग इंस्ट्रक्शन देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे सात अंक दिया हुआ है, तीन इधर दिया हुआ है, तो किसको भरना है हम लोग इंस्ट्रक्शन में देखते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं। सबसे पहला इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, candidate must enter his her question booklet serial number ten digit in the O M R answer sheet. मतलब आंसर शीट पे जो टेन डिजिट आपका बुकलेट सीरियल नंबर दिया है उसको आपको भरना है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिर्फ रेड में दिया हुआ है, सात अंक दिया हुआ है, one two three four five six seven और थ्री यहाँ पे दिया हुआ है। इसका मतलब ये है कि इसको भी भरना है और इसको भी भरना है, इसको भी भरना है और इसको भी भरना है, मतलब दोनों को भरना है। तो जो ओ एम आर सीट होगा ना, उस सीट पे हो सकता है कि प्रश्न पुस्तिका संख्या अलग दिया होगा भरने के लिए, तो उसमें आप सात ये अंक भर दीजिएगा, और एक जगह और दिया होगा क्या चीज़, यहाँ पे <clears throat> विषय कोड, तो आपका विषय कोड क्या हुआ 105, विषय कोड यहाँ पे लिखा होगा, तो विषय कोड वाले में जो आपका नंबर दिया रहेगा ना वो नंबर आप वहाँ पे डाल दीजिएगा। जैसे कि इसमें 105 है तो इस इस विद्यार्थी ने 105 डाला होगा और इसका जो क्रमांक है ये क्रमांक उसमें डाला होगा, है ना। तो इस चीज़ को कैसे करना है इस पर ध्यान दीजिएगा, और इस चीज़ को कैसे करना है आप एग्जामिनेशन जो सेंटर पे आप जाइएगा ना वहाँ पे उन लोगों से हेल्प लीजिएगा कि इसके इसको कैसे वहाँ पे भरना है, है ना। जैसे वहाँ पे वो लोग गाइड करेगा वैसे आप इसको भर लीजिएगा, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं। <clears throat> दूसरा दूसरा इंस्ट्रक्शन क्या है, candidate are required to give their answer in their own words as far as practical practicable. यहाँ पे कहा जा रहा है कि विद्यार्थी जो है, कैंडिडेट जो है ना, यथासंभव जितना हो सके ना अपने लैंग्वेज में, अपनी भाषा में क्या करें, जवाब को दें। ऐसा क्यों कहा जाता है, देखिए, क्योंकि अपने लैंग्वेज में आप लिखिएगा ना, अपने भाषा में लिखिएगा, इसका मतलब क्या होता है कि आपने पढ़ा है और पढ़ करके अपने हिसाब से उस चीज़ को आप लिख रहे हैं और इसमें आपको भरपूर नंबर मिलता है, है ना।
कॉपी पेस्ट वाला बात यहाँ पर नहीं होता है। अगर हूबहू बेहतरीन वर्ड्स का चयन करते हैं, आप अच्छे अच्छे शब्दों का प्रयोग करके जवाब लिख रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, ये शब्द कहाँ से आते हैं? तो किताबों से आते हैं, या तो आप नकल कर रहे हैं या नहीं तो आप रटे हुए होंगे, सभी तो लिख पा रहे हैं। अगर मान के चलिए कि अच्छे वर्ड्स का कलेक्शन आपका बेहतर है, आपका नॉलेज भी है, अच्छे वर्ड्स के साथ आप खुद से लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी जो है ना आप साधारण भाषा में ही लिखिएगा, साधारण शब्दों का प्रयोग करके जवाब को लिखिएगा। ऐसा क्या होता है ना, क्योंकि एग्जामिनर समझ जाता है कि आपने अपने मन से लिखा है और इसमें बेहतर से बेहतर नंबर लेने की क्या होती है, इसमें गुंजाइश बनती है, है ना। तो अपने भाषा में जवाब दीजिएगा। तीसरा इंस्ट्रक्शन देखते हैं हम लोग। Figures in the right hand margin includes indicates full marks, यानी राइट्स में जो क्वेश्चन पेपर होगा, जो क्वेश्चन सेट है ना, इसमें जहाँ क्वेश्चन दिया हुआ उसके क्वेश्चन के राइट मार्जिन में दाहिने तरफ क्या दिया हुआ, उसका फुल मार्क्स दिया हुआ है कि इस क्वेश्चन में आपको कितना नंबर मिलने वाला है, है ना। तो इसमें आपको राइट में, इस राइट साइड में किनारे आपको मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख लीजिए, जैसे कि देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है ना, पचास क्वेश्चन आपको करने हैं और पचास को क्वेश्चन है और नंबर कितना है प्रत्येक क्वेश्चन का एक, इसको मिलेगा कितना, आपको कितना मिलेगा इसमें पचास नंबर आपको मिलने वाले हैं। पचास क्वेश्चन है एक एक नंबर का, तो मिलेगा कितना आपको पचास नंबर। तो इस चीज़ पे आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चौथा इंस्ट्रक्शन देखिए, fifteen minutes of the extra time have been have been allotted for the for the candidates to read the question carefully. मतलब हर कैंडिडेट्स को, सभी जो भी है परीक्षा देने आए हुए विद्यार्थी, उनको पंद्रह मिनट का समय एक्स्ट्रा दिया गया है क्वेश्चन को पढ़ने के लिए, ध्यानपूर्वक पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का समय आपको दिया जाता है और ये काफ़ी होता है इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेने के लिए। तो आप इंस्ट्रक्शन ज़रूर पढ़ लीजिएगा, हालांकि तो मैं बता रहा हूँ, लेकिन एक बार ज़रूर रफली थोड़ा सा कम से कम आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है ना। पांचवा देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन क्या कर रहा है, this question booklet is divided into two sections. ये जो क्वेश्चन बुकलेट आपको मिला है ना, क्वेश्चन बुकलेट, क्वेश्चन का मतलब तो आप सवाल समझ ही रहे हैं, क्वेश्चन का मतलब सवाल, बुकलेट का मतलब क्या चीज़, एक छोटी मोटी पुस्तिका, छोटी मोटी ये देखिए पुस्तिका ही ना है, देखिए इसमें कितना पेजेज है, तो एक छोटी मोटी पुस्तिका है। तो ऐसी पुस्तिकाओं को क्या बोला जाता है, बुकलेट बोला जाता है, छोटी मोटी किताबों को, ठीक है ना। तो एक तरह का किताब ही है ये। तो इस बुकलेट को दो भागों में बांटा गया है, सेक्शन ए और सेक्शन बी, तो दो सेक्शन में ये आपको मिलेगा। छठा इंस्ट्रक्शन देखिए क्या कर रहा है, छठा में है in section A there are hundred objective type question. Section A में सौ ऑब्जेक्टिव टाइप आपको क्वेश्चन दिए गए हैं, out of which any fifty question are to be answered, और इसमें सिर्फ पचास क्वेश्चन का आपको जवाब देना है। If more than fifty questions are answered then only first fifty will be evaluated. यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात कही गई है, इसमें क्वेश्चन सौ दिए गए हैं लेकिन इनमें से सिर्फ आपको पचास बनाने हैं, और यदि आप पचास से ज़्यादा आप सवालों को बना देते हैं है ना। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, क्वेश्चन दिया रहेगा और ऑप्शन दिया रहेगा, चार ऑप्शन मिलेगा, उसमें से एक सही होगा, सही को आपको क्या कर देना है, टिक कर देना है, है ना। और ओ एम आर सीट जो होगा ना उसमें इन सर, सर्किल होगा, उसको रंगने के लिए दिया होगा, तो ब्लू या ब्लैक पेन, दो ही पेन आप लोग यूज़ करिएगा, है ना। दोनों पेन को आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, उसको रंग सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे कंडीशन है कि अगर 50 से आप ज़्यादा सवाल बना दिए ऑब्जेक्टिव टाइप का, तब क्या होगा, तो ध्यान रखिए एक से लेके 50 तक सीरियल से, एक से लेकर के एक से लेकर के 50 तक क्वेश्चन को लिया जाएगा और उन्हीं को क्या कर लिया जाएगा, उसी में से सही और गलत आपने कितना बनाया है उसके हिसाब से आपको नंबर दे दिया जाएगा। तो इसमें ध्यान रहे, तो इसको आप कैसे करिएगा। अब सबसे पहली बात कि इसमें जो क्वेश्चन है अब लाइन से 100 तक दिया हुआ है, वन टू थ्री फोर इससे करके 100 तक दिया हुआ है। तो जब आप इसको करिएगा तो इसमें एक बात को आपको बहुत बेहतरीन ढंग से ध्यान रखना होगा। क्या है वो बात, देखिए इसमें सिर्फ आपको 50 बनाना है, बनाना है ना। क्वेश्चन पेपर जो है ना, बुकलेट जो है आपके हाथ में होगा, होगा, पेन भी आपके हाथ में होगा। देखिए अब उन 100 क्वेश्चन में जो आप बिल्कुल जानते हो आप सबसे पहले उसको बना लीजिए, है ना, उसको पहले बना लीजिए और उस क्वेश्चन का नंबर अपने हिसाब से एक लिख दीजिए। जैसे कि मान के चलिए 1 से 100 तक का क्वेश्चन था और आपको 25 नंबर वाला क्वेश्चन जो है ना आपको पता है 100 में 100%, तो अब 25 नंबर क्वेश्चन तो बुकलेट का ना है, लेकिन उसको आपने तो अभी पहला बनाया है ना जी, क्योंकि आपको तो 50 बनाना है, तो आपने पहला क्वेश्चन बनाया इसमें का, तो आप क्या करिएगा, अपना एक नंबर उस पर लिख दीजिए। अब इससे एक बात क्लियर हो जाएगा कि आपने एक बना दिया है और कितना बनाना है, 49 बनाना है। अब उन बाकी कितना बचा और 100 में से एक निकल गया, 99 क्वेश्चन और बचे। उन 99 में से देखिए कि अब कौन आपको आता है, एकदम आसान सा है, उसको बना दीजिए। अब दो आपने सवाल बना दिया तो 2 नंबर लिख दीजिए, बात समझ में आया। 3 बना दिए, कौनो नंबर का सवाल बना दिए, 3 नंबर आपने, आपने बनाया तो अपने हिसाब से 3 लिख दिए, ऐसे ही करते करते 50 लिख दीजिए। इससे फायदा क्या होगा आप समझिए। क्वेश्चन 1 से लेकर 100 तक था, आप नंबर नहीं लिखते, बनाते जाते बनाते जाते पता चलता कि आपने बना दिया 60 गो। जब जाते गिनने के लिए तो अब, अब गिनने में आपको समय लगता कम से कम 15 मिनट, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ऐसे आप इसको गिनते, दो बार तीन बार गिनते, 15-20 मिनट तो ऐसा ही लॉस चला जाता। और उसके बाद पता लगता कि लॉ कितना बना दिए, 60 को बना दिए। अब 60 में क्या था कि शुरू में जो 50 को बनाए हैं इसमें 45 को मान के चलिए सही था, और उनचास, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, पचास तक, पैंतालीस से पचास तक पाँचों क्वेश्चन आपका गलत था। आप 50 से लेकर 10 को जो बनाए हैं वो सही था। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर 1 से आपने 45 जो क्वेश्चन बनाया है, 1 से लेकर अपने हिसाब से जो नंबर डाले हैं उसमें से इतना मान के चलिए सही था, 45 से 50 तक ये गलत था, और फिर 50 से जो 60 तक आप बनाए हैं वो सही था। तो सही तो हालांकि आपने ज़्यादा क्वेश्चन बनाया है, गलत उसमें कम ही निकला है, लेकिन अब जो एग्जामिनर क्या देखेगा आपको वन से लेकर पचास तक की ही क्वेश्चन को लेगा, आप साठ तक थोड़ी लेगा, क्योंकि इंस्ट्रक्शन में पहले ही दिया हुआ है कि सीरियल नंबर वन से लेकर पचास के बीच में ही आपको चेक कर लिया जाएगा, अगर ज़्यादा आप बनाते हैं तो, है ना। तो क्या करेगा वो, इसी के बीच में से पैंतालीस सही था, पैंतालीस नंबर आपको मिल गया है, पाँच को इसमें से कट गया, है ना। तो आपको कितना मार्क्स मिला, मात्र पैंतालीस इसमें मिला। तो इस तरीके से आपका लॉस होगा, है ना। और समय भी आप अधिक लगा देंगे अधिक क्वेश्चन को बनाने में, तो इसलिए आप ध्यान रखिए सिर्फ पचास बनाना है, पचास से एक भी ज़्यादा आप मत बनाइएगा, है ना। और वो पचास जो है ना चुन चुन के बनाइएगा और अपना नंबर डाल दीजिएगा, ताकि गिनती करने का झमेला नहीं रहे, एक दो तीन चार पाँच, वरना ऐसे ही आपका समय लॉस चला जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन था और जो मैंने टिप्स बताया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, है ना। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती हो तो प्लीज़ आप कमेंट करिए ताकि मुझे पता चले, या अगर मेरे बताए हुए चीज़ों में अगर कोई लगता है कुछ गलत है या कुछ कुछ और बेहतर होना चाहिए था तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करें ताकि मुझे भी पता चले और कम से कम आप लोगों से इंस्ट्रक्शन हो सके, बातचीत हो सके, है ना। अब इसके बाद वाला हम लोग देखते हैं <clears throat> इसमें और क्या बात कही गई है। तो ब्लू और ब्लैक पेन से क्या करना है, ओ एम आर सीट पर क्या करना है, उसको रंगना है। और रंगिए तो एकदम बहुत रंग करके एकदम सिक्का बराबर मत कर दीजिए, है ना। जितना एरिया दिया हुआ है ना उतना ही एरिया को रंगिए। और उसमें क्या नहीं करना है समझ लीजिए। Do not use whitener, liquid, blade, nail etc. अब देखिए उसको रंग दिए, रंगने के बाद से उसमें आपको वाइटनर का प्रयोग कतई नहीं करना है, है ना। किसी और लिक्विड पदार्थ का उपयोग, बहुत सारे लोग होते हैं गलत हो गया थूक लगा के उसको ऐसे ऐसे करते हैं, नाखून से मारते हैं, एकदम नहीं करना है। ब्लेड उलेड कितना लोग जो उसको नखोरना स्टार्ट कर देता है, खुरचना स्टार्ट करता है, बिल्कुल नहीं करना है, है ना। इन चीज़ों से आपको बचना है। गलत हो गया तो भले गलत हो गया, कोई बात नहीं है, लेकिन ये काम आप मत करिएगा। Otherwise the result will be invalid, नहीं तो रिजल्ट आपका क्या हो जाएगा, इनवैलिड हो सकता है, गलत हो सकता है, है ना। क्योंकि ओ एम आर सीट वाला जो क्वेश्चन कंप्यूटर चेक करता है, और जरा बराबर भी उसमें इधर उधर हो गया ना तो आपको रिजेक्ट कर देगा, है ना। वो क्वेश्चन का नंबर तो जाएगा ही, आप पता लगेगा कि आपका रिजल्ट भी जो है ना फंस गया, इनवैलिड हो गया, और, और कई तरह की परेशानी आपको देखने को मिल सकती है। तो ये गलती बिल्कुल आप मत करिएगा, है ना। सातवां इंस्ट्रक्शन देखते हैं। In section B there are seven descriptive type question. Section B में आपको क्या मिलेगा, सात क्वेश्चन मिलेंगे जो डिस्क्रिप्टिव टाइप होंगे। डिस्क्रिप्टिव मतलब जिसमें बयान करना है आपको, जिसमें लिखना है। अब तक जो भी सवाल थे वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन थे और उसमें आपको लिखना नहीं था, सिर्फ क्या करना था, टिक करना था, है ना। लेकिन अब जो है ना बी सेक्शन में, है ना, जो भी सवाल है सात सवाल मिलेंगे और वो क्या मिलेंगे तो डिस्क्रिप्टिव टाइप सवाल होंगे, उसमें आपको लिखना होगा। While answering the question, candidate should adhere to word limit as far as practicable. अब इसमें कहा जा रहा है कि जवाब दे, देते समय परीक्षार्थी यथासंभव उनको जितने वर्ड्स में लिखने के निर्देश दिए गए हैं उसका पालन करेंगे। अगर 100 वर्ड में कहता है तो 100 वर्ड में लिखिए, 150 में कहता है तो 150 में लिखिए। लेकिन एक बात यहाँ पर ध्यान रखिए, <clears throat> जब डिस्क्रिप्टिव टाइप आप क्वेश्चन लिखिएगा ना, है ना, तो देखिए अब वो काउंट नहीं किया जाता है, लमसम, है ना। जब डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन लिखिएगा तो ऐसे हिसाब से लिखिएगा कि हर एक लाइन में, जैसे कि एक लाइन में आप कितना वर्ड लिख रहे हैं तो 8 9 10 लाइन वर्ड लिख रहे हैं, तो वैसे ही प्रयास करिएगा कि सब में वैसे ही लिखे, मतलब जब जितना गैप वर्ड के बीच में रखना है और रख रहे हैं उतना ही सब में रखिएगा। इससे होगा क्या, क्योंकि आप गिनिएगा नहीं ना एग्जाम में कितना वर्ड हुआ तो, तो उतनी उसी में आपका दुनिया भर का समय चला जाएगा, है ना। तो लमसम अगर एक लाइन में आपने लिखा है 10 वर्ड तो उसी के हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, है ना, गुणा कर लीजिएगा। 10 लाइन आपने लिखा है, 10 लाइन 100, तो यानी आपका 100 वर्ड लमसम हो गया। और आप क्या कर दीजिएगा, छोड़ दीजिएगा। और नहीं तो पता लगा किसी किसी लाइन में आपने खूब जो है ना कम कम गैप देकर लिखा है, किसी में बहुत ज़्यादा गैप देकर लिखा है, तो तो एवरेज जो है ना निकालना, कितना वर्ड आपने लिखा है एवरेज निकालना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, उसको गिनना पड़ेगा और इसमें बहुत ज़्यादा समय का लॉस होगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, बराबर गैप सभी लाइनों में रखिएगा वर्ड्स के बीच में। इस तरीके से कैलकुलेशन आपकी क्या हो जाएगी, बहुत ज़्यादा आसान होगी, है ना। एक ही लाइन को देखिए कितना वर्ड हुआ, जितना लाइन हो रहा है आप गुणा कर दीजिएगा, आपका निकल जाएगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ना। और भी मैं टिप्स बताने वाला हूँ, वीडियो में बने रहिए, बोर मत होइएगा, ठीक है ना। और कुछ बेहतरीन मैं टिप्स देने वाला हूँ, जिस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन तरीके से आप बेहतर रिजल्ट ला सकते हैं ना। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आठवां इंस्ट्रक्शन है, यानी लास्ट इंस्ट्रक्शन है, इसमें क्या कहा जा रहा है समझ लीजिए। Use of any electronic appliances is strictly prohibited. कोई भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों को आप नहीं लेके जा सकते हैं, इसका जो है ना बिल्कुल पूर्ण रूप से मना है। अगर आप लेके जाते हैं तो फिर दिक्कत होगी, है ना। इस चीज़ को आप लेकर मत जाइएगा, इतना इंस्ट्रक्शन था, है ना। अब आगे हम लोग देखते हैं कि इसमें करना क्या है आपको, और कुछ टिप्स हैं, उस चीज़ को आप फॉलो करिएगा तो बेहतर से बेहतर नंबर आएगा। सबसे पहले समझिए कि सेक्शन ए में, सेक्शन ए में आपको तो कुछ नहीं करना था, है ना, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन थे, आपने कर लिया। ध्यान रखना है सिर्फ 50 का करना था और कैसे करना है मैंने आपको बता दिया है, है ना। अब देखिए सेक्शन बी में, सेक्शन बी तो है डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन, तो इसमें आप क्या करिएगा, सबसे पहले इसका जब आंसर लिखिएगा तो सेक्शन बी का ना है जी, तो सबसे पहले एग्जाम में आप क्या करिएगा, मैं रुकिए इसको मिटा दे रहा हूँ, कैसे आपको लिखना है मैं कुछ टिप्स दे दे रहा हूँ, और इससे क्या होगा, आपका बहुत ज़्यादा भला होगा एग्जाम में, ठीक है ना। तो जैसे मैं बता रहा हूँ आप वैसे ज़रूर करके आइएगा।
जैसे कि मान के चलिए सेक्शन बी में आप जा रहे हैं बनाने के लिए क्वेश्चन को, तो आप यहाँ पे लिखिए सेक्शन बी, ठीक है ना, सेक्शन बी, और ऐसे आप इसको कर दीजिए, है ना। इससे पता चलता है एग्जामिनर को कि हाँ आप सेक्शन बी में हैं, सेक्शन बी के क्वेश्चन को आप लिख रहे हैं। अब सेक्शन बी में आप प्रश्न दो को, अब देखिए डिस्क्रिप्टिव में क्या किया जाता है, डिस्क्रिप्टिव में जाइए तो सबसे पहले ध्यान क्या रखिए, सबसे पहले क्वेश्चन देखिए, और क्वेश्चन जो है ना, कौन क्वेश्चन जो है ना अधिक से अधिक नंबरों वाला है, है ना, स्कोरिंग एरिया वाला क्वेश्चन सबसे पहले देखिए, किस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा अंक मिलने वाला है, नंबर मिलने वाला है, है ना, क्योंकि कम नंबर वाला लास्ट में छूट भी जाए तो उतना दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़्यादा नंबर वाला छूट जाए तो समस्या ज़्यादा होता है। तो सबसे पहले अधिक नंबरों वाला को आप करिए। तो मान के चलिए उसमें से हमको सवाल मिला पाँच नंबर, पाँच नंबर जो है दस नंबर का, तो सबसे पहले आप इसको बनाइए, है ना। तो आपको बनाना कैसे है, क्वेश्चन नंबर कितना है, पाँच है ना, तो पाँच लिखिए, है ना, और इसका आप यहाँ पे आंसर लिखिए, यहाँ पे एरो लगाइए और इसका आंसर लिखिए। अगर देखिए सवाल कह रहा है कि what is water pollution and what is the effect of water pollution on human beings, है ना। अब कह रहा है कि वाटर पोल्यूशन क्या है और इसमें और पूछ रहा है कि इसका इफेक्ट क्या होगा हमारे ऊपर, क्या होता है, है ना। तो इसमें देखिए दो तरह का क्वेश्चन है, है ना, दो तरह का टॉपिक बन रहा है। तो सबसे पहले आप क्या करिए ना, यहाँ पे एक हेडिंग दे दीजिए, क्या चीज़, और बड़ा में हेडिंग जो होता है ना बाबू, हमेशा जो है ना जिस, जो हम लोग आंसर लिखते हैं उस शब्दों का जो साइज होता है ना, इससे चार गुना साइज में हम लोग क्या देते हैं, हेडिंग। हेडिंग देने से फायदा क्या होता है अब समझिए। हेडिंग दीजिएगा तो चार लाइन तो यही कवर कर लेगा, अधिक से अधिक पेजेज में आप लिख पाइएगा, बात समझ में आ रहा है ना। चार लाइन तो यही कवर कर लेगा, तो चार लाइन आपका समझ लीजिए कि पेज भरने में ज़्यादा मदद करेगा। दूसरी चीज़ कि एग्जामिनर जो है ना इसको देखेगा, है ना, तो लगेगा कि बच्चा सिस्टम से लिखा है, मतलब पढ़ा हुआ बंदा है, तो आपका हेडिंग देख के क्या कर देगा, वो टिक कर देगा और आपको नंबर दे देगा। इतना बेहतरीन कौन लिख सकता है जी, तो जो पढ़ा लिखा विद्यार्थी है, जो काफ़ी एक्सपेरिमेंट किया हुआ है कैसे पेपर को लिखना है, वही ऐसा कर सकता है। और अच्छे विद्यार्थियों का ये लक्षण होता है, तो आपको उसी पर नंबर मिल जाएगा फुल में फुल मार्क्स। तो इसलिए इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। वाटर पोल्यूशन पूछ रहा है और उसका इफेक्ट पूछ रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पे हेडिंग दीजिए वाटर पोल्यूशन, है ना, करके, और उसके बाद से ये आंसर जो आप लिख रहे थे ना, तो यहाँ पे इसको कर दीजिएगा, ये नंबर थोड़ा सा इधर कर दीजिएगा। वाटर पोल्यूशन आप कर दिए, इसको आप बीच में लिखिएगा, है ना, डबल अंडरलाइन करके पाँच। अब यहाँ से आप लिखना स्टार्ट कर दीजिएगा, है ना। अब जो भी आपने लिख दिया, लिखने के बाद से इसका इफेक्ट पूछ रहा था, पूछ रहा था ना, तो इफेक्ट अब इतना बड़ा मत लिखिएगा, इससे थोड़ा सा अब आधा साइज में लिखिएगा, लेकिन इससे बड़ा होना चाहिए, इससे बड़ा, सबसे बड़ा ये, क्योंकि ये समझ लीजिए फादर है, पिता है, है ना, और ये तो बिल्कुल छोटा छोटा जितना जित, जो हिसाब से हम लोग लिखते हैं, जिस वर्ड का जो हमारा साइज होता है उस जनरली साइज में ही हम लोग लिखेंगे। और इससे, इससे इसको हम लोगों ने लिखा था चार गुना साइज में, तो इसको लिखेंगे हम लोग किस साइज में, दुगुना साइज में। अब इसका लिखेंगे हम लोग क्या चीज़, इफेक्ट, Effect of water pollution, और एक लाइन यहाँ पर दे देंगे, सिर्फ एक लाइन दे देंगे, है ना। और यहाँ से फिर अब यहाँ पे नंबर नहीं देना है क्योंकि नंबर यही नहीं चल रहा है, क्वेश्चन तो यही है। अब फिर इसके बारे में यहाँ पे लिख देंगे, है ना। अब देखिए <clears throat> इस तरीके से आपने देखिए इस क्वेश्चन को आपने कवर किया, इतना बेहतरीन ढंग से लिखा, एग्जामिनर जो है ना बिल्कुल ही ये नहीं पढ़ेगा, है ना। ये सिस्टम ही आपका देख करके आपका क्वेश्चन जो है ना यहीं पे वो सही कर देगा। अगर 10 नंबर का है तो आपको 10 नंबर यहीं पे दे देगा, एकदम खुशी खुशी हैप्पीली दे देगा, है ना। तो इस तरीके से आप जरूर लिखिएगा, है ना। उसके बाद जो क्वेश्चन आता है उसको लिखिए, उसके बाद जो आता है उसको आप लिखिए। सबसे कम स्कोरिंग एरिया वाला जो क्वेश्चन होता है उसको आप लास्ट में लिखिए, है ना। अधिक से अधिक नंबर वाला क्वेश्चन आप पहले कर लीजिए। तो इस तरीके से करिएगा। हालांकि देखिए एग्जाम देने जा रहे हैं, सरकार ने आपको पढ़ने का भरपूर मौका नहीं दिया है तो पास करवाने का भी उसका ही मौका है। एगो बात आप समझ लीजिए, है ना। वो पास करवाएगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं पढ़ के जाइएगा, पढ़ के जाइए, बिंदास जाइए, डर लेकर मत जाइएगा, ये भुला जाइए क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है ना। बिंदास जाइएगा, आपके आगे पीछे भी कोई नहीं आएगा। अगर कोनो आता होता भी है ना तो खूब बढ़िया है, दबा के उसके मुँह पे छींक दीजिएगा, छींक दीजिएगा ना तो वो अस्सी के स्पीड में भागेगा। कोरोना का समय चल रहा है, कोनो अगल बगल सटेगा नहीं, एकदम बिंदास परीक्षा दे के आइएगा। और मेरा भरोसा है, बिल्कुल मैं, मैं ये कह रहा हूँ कि आप लोगों का सभी का क्या आएगा, बहुत अच्छा नंबर आने वाला है। बस थोड़ा सा आप लोग प्रयास कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा थोड़ा सा। आप लोग अगर english का परीक्षा देने के लिए जा रहे हैं ना, दो चार दस दिन बचा हुआ है, आप लोग अपने मन से कुछ कुछ चीज़ों को लिखिए, है ना। छोटी मोटी कहानी अपने मन से लिखिए, है ना। पौधों के बारे में, पेड़ के बारे में, जीवों के बारे में, वाटर पोल्यूशन के बारे में, इन्वायरमेंट, ग्लोबल वार्मिंग, कुछ कुछ लिखिए। लिखने से क्या होगा ना, आपका अभ्यास बन जाएगा। एग्जाम में जाइएगा धड़ाधड़ लिख के आइएगा। अगर नहीं भी लिखाएगा ना क्वेश्चन तो आप टेंशन मत करिएगा, है ना। english में कुछ कुछ आप लिखते चले जाइएगा, आई काम बीच में करिएगा, है ना, शुरू में शुरू में नहीं, ठीक है ना। पहला का दूसरा का मैं अच्छा, थोड़ा सा पहला पेज दूसरा पेज अच्छा राइटिंग बना के लिखिएगा, पहला पेज दूसरा पेज थोड़ा सा अच्छा, क्योंकि लोग देखता है, first impression is the last impression लोग कहता है ना जी, तो वही पहला इंप्रेशन है आपका, थोड़ा सा अच्छा से लिखिएगा, लास्ट में भी थोड़ा सा अच्छा से लिखिएगा, जौन कचरा बचड़ा हो ना वो सब आप बीच में डाल दीजिएगा, है ना। नहीं भी आए तो आपको रुकना नहीं है, लिखना है, सभी क्वेश्चन को टच करके आना है, कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। आप समझ रहे हैं मैं ऐसा बात क्यों कह रहा हूँ, है ना, क्योंकि एग्जामिनर जो होता है ना बाबू, इतना फुर्सत में नहीं बैठा है कि आपका एक एक लाइन पढ़ेगा, एक एक वर्ड पढ़ेगा, उसका भी जो है ना माथा खौजिया आता है, बात समझ में आ रहा है ना, माथा खौजिया रहता है, क्वेश्चन आता है वो नींद में रहता है, इधर रहता है, ऐसे मारते आता है। सिर्फ उसको बहाना चाहिए कि आपने ठीक लिखा है कि नहीं, सुंदर लिखा है कि नहीं, एक सिस्टम से लिखा है कि नहीं, ये बहाना काफ़ी है आपको फर्स्ट पर से आपको फर्स्ट डिवीजन से पास करवाने के लिए। इतना वो देख लिया ना, उसको तो बहाना चाहिए। आज शुरू में किचराइल भिचराइल राइटिंग से ऐसा लगता है कि नींद में इधर उधर भागी है, अगर ऐसा मिल गया तो फिर बवाल हो जाएगा। बीच में आपने बढ़िया भी लिखा है तो काट कूट देगा आपको, है ना। तो, तो उसको गुस्सा नहीं आना चाहिए, इतना आप लोग ध्यान रखिएगा, एकदम अच्छा से लिखिएगा। आज जितना बेकार से कार्य आप लोग बीच में डाल दीजिए, कोई बात नहीं है, घबराने का एकदम बात नहीं है, आप सभी लोग फर्स्ट डिवीजन आइएगा, ठीक है ना। तो देखिए आज के लिए इतना ही, फिर कोई जो टिप्स होगा, कुछ कुछ बातें होंगी तो इस चैनल पर इस चैनल पर मैं आपको बताता रहूँगा। चैनल से प्लीज़ जुड़ जाइएगा, हम आपसे जुड़ना चाहते हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर वीडियो को ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना है, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी अच्छे टिप्स के साथ, कुछ इंपॉर्टेंट बातों के साथ। आप बने रहिए और लाभ उठाते रहिए इस चैनल से। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद।